बॉलिवुड इंडुस्ट्री के गलियारों में हमेशा ही स्टार्स के लिंक अप की खबरें उड़ती ही रहती हैं तो वहीं इसी लिस्ट में नाम आता है बॉलिवुड की खूबसरत अधाकाराओं मैं से एक सारा अली खान और सुपरिस्टार कार्तिक आरेन का जब भी इन दोनों को साथ में देखा जाता है तो मानो फैंस भी इनकी कैमिस्ट्री के दिवाने हो जाते हैं वेल अब तो आप सभी को बड़े परदे पर इन दोनों की कैमिस्ट्री देखने को मिलने वाली है जिहां हाल ही में इनकी अपकमिंग फिल्म लव आसकल का ट्रेलर रिलीज हो चुका है बॉलिवुट के पसंदिदा जोडियों मैं से एक है सारा और कार्टिक की जोडी वहीं इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज होते ही लोग हो गई हैं इनकी दिवाने जिहां जैसे ही लव आसकल 2 का फर्स्ट लुक सामने आया तो इस फिल्म को लेकर लोगों की एकसाइटमेंट बढ़ गई हैं अब ट्रेलर ने सारा और कार्टिक को एक साथ देखने के लिए फैंस के उत्सा को दोगना कर दिया है वैल यहां पर आपको यह भी बता दें कि ट्रेलर पर फैंस के रियक्शन को देखकर साफ लग रहा है कि फैंस उन्हें साथ में परदे पर देखने के लिए काफी बेताब हैं और वो चाहते हैं जल्द ही यह फिल्म रिलीज हो जाए और इन दोनों की खूबसुरत रोमेंटिक केमिस्ट्री पर देखने को मिले यहां पर सारा और कार्टिक की केमिस्ट्री ने ट्रेलर में ही धमाल मचा कर रख दिया है बता दें आपको कि सारा और कार्टिक की लवास कर इसी साल वैलेंटाइन स्टेक के मौके पर रिलीज होगी तो वहीं फैंस को दोनों की फिल्म का बेसबरी से इतजार है ऐसे मैं बता दें आपको कि यहां पर इस फिल्म में इन दोनों के साथ साथ हैं बॉलेगोड एक्टर रंडी भुड़ा जो की बत्तर लीड एक्टर के तोर पर ही नजर आएंगे उनका भी किरदार बहुत ही इसमें शांदार होगा तो वहीं इस फिल्म को निर्देशित किया है इम्तियाज अली ने वैसे आपको ये भी बता दें कि सारा और कार्ति की ये फिल्म दीपिका पादुकॉर्ण और सारा अली खान के पापा सैफली खान की लवाजकल का सीक्वल है तो वहीं अब सैफली खान की बेटी इस फिल्म में अपनी तमदार एक्टिंग का प्रदर्शन करने जा रही है वैल आप क्या कहते हैं यहाँ पर सारा और कार्तिकारियन की रोमेंटिक केमिस्ट्री को लेकर फैंस तो काफी अच्छे रियक्शन दे रहे हैं इन दोनों को देखकर तो वहीं आपकी क्या राय है या आप हमारे कॉमेंट सेक्षन में बता सकते हैं फिलहाल के लिए हम चलते हैं तब तक के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्टो नाइन न्यूस से प्रांशी की रिपोर्ट